अब हमारे पास है question number 7, जो कि हम से कह रहा है, a tire has three punctures, the first puncture alone would have made the tire flat in 14 minutes, the second alone would have done it in 28 minutes, the third alone would have done it in 56 minutes, if air leaks out at a constant rate, how long in minutes does it take for all the punctures together to make the tire flat? एक बार हम इसको हिंदी में भी पढ़ लेते हैं, हिंदी में क्या कह रहा है, एक tire में तीन पंक्चर है, पहला पंक्चर अकेले ही tire को 14 minutes में flat कर सकता है, दूसरा पंक्चर अकेले ही इसे 28 minutes में flat कर सकता है, और तीसरा पंक्चर अकेले ही इसे 56 minutes में flat कर सकता है, यदि हवा निय मैं लगेगा थीक है हमें ये बता रहा है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं यहां पर जैसे कि अब हमाल लेते हैं कि total उनको कितना हवा निकालना है हमारे पास तो total हवा निकालने के लिए हमारे पास क्या होता है total work और हम इसका क्या कर लेंगे हम एलसेम ले लेंगे ठीक है so एलसेम कितना आएगा हमारे पास 14, 28 और 56 का so यह आजाएगा हमारे पास 56 so total इनको 56 हवा निकालना है total इनको क्या करना है 56 हवा यानिके air निकालना है ठीक है so h1 जो hole है यानिके जो पहला hole है पहला hole 14 मिनट में 56 हवा निकालता है तो एक मिनट में कितना निकालेगा so एक मिनट में क्या करेंगे तो 56 over 14 कर लेंगे तो हमारे चार आएगा ठीक है so जो च चार आया हमारे पास यह क्या है basically यह एक मिनट में निकाला गया हवा है जो कि basically यह एचवन का efficiency हो जायेगा इसी तरीके से हमारे पास H2 28 मिनिट में 56 हवा निकाल रहा है या फिर हम यह कह सकते हैं कि 56 काम कर रहा है तो H2 जो है हमारे पास 28 मिनिट में 56 काम कर रहा है तो 1 मिनिट में कितना करेगा तो 56 बटे में 28 यानि कि 28 दुना 56 यानि कि 2 काम करेगा इसी तरीके से जो h3 हमारे पास वो 56 मिनिट में 56 काम कर रहा है तो क्या करेगा एक मिनिट में कितना काम करेगा तो एक मिनिट में वो एक काम करेगा तो ये एक इसकी efficiency हो जाएगी अब ये कह रहा है कि total यानि कि हमारे पास h1, h2 और h3 अगर ये तीनों एक साथ मिल जाएँ तो total इंको टोल काम करना है सो total काम तो इनको टोटल 56 ही करना है ठीक है अब तीनों मिल जाएँ तो तीनों के efficiency भी जुड जाएगी तीनों के efficiency कितने वरिगे, 4, 2, 6 और छी और 1, 7 अगर इस तीनों साथ में मिलकर अगर काम कर रहे हैं तो टोटल हवा जो है मार पास 56 निकालना है तो कितने मिनिट में निकाल देंगे तो सत्व अठो चपन यानि कि यहाँ पर क्या आजाएगा आठ मिनिट लगेगा तो इसका आठ यानि कि ऑप्शन नमबर डी ऑप्शन होग कि यहाँ टूल लगेगा।